हम में से काफ़ी सारे लोग Buble level जरूर यूज करते हैं, लेकिन हम में से काफ़ी लोगों को Buble level के बारे में एक चीज़ पता नहीं है। आज जान लीजिए और आपका Buble level सही है कि नहीं कमेंट करके जरूर बताइए। और अगर आप नया खरीदने जाते हो तो हम जो बताने वाले हैं उस तरीके से जरूर खरीदीजिएगा। आप चलिए हम डेमो दिखाते हैं, उसे आपको देखना है और समझना है कौन सा गलत और कौन सा सही है। यहाँ पर देख लीजिए दो Buble level रखा हूँ, एक नया वाला और एक पुराना वाला। चलिए इसका लेवल देखते हैं। यहाँ पर देख लीजिए पुराना वाला का जो लेवल है वो सेंटर में पानी है, लेकिन नया वाला जो पीछे साइड में है वो लेफ्ट साइड में पानी है। अब लेवल चेक करने के लिए Buble level को क्या होता है, पलटी मार के भी देखना पड़ता है। तो दोनों Buble level को हम यहाँ पलटी मारेंगे और देखेंगे Buble level में पानी गड़बड़ है कि नहीं। पुराना वाला जो है मेरा सामने की साइड था तो उसे मैं सामने की साइड रखा हूँ। यहाँ पर देख लीजिए फिर से हम लेवल दिखाते हैं। पुराना वाला का जो है पानी वो आपका सेंटर में है, लेकिन नया वाला का पानी राइट साइड में जा चुका है। अब Konsa Buble level खराब है और खराब है तो क्यों खराब है और हम इसे किस तरीके से खरीदेंगे ताकि मुझे सही Buble level मिल जाए। चलिए इसके लिए हम आपको अलग जगह में लेके जाते हैं और समझाते हैं। एक मेरे पास पुराना है और एक नया है। यहाँ पर दो इसलिए रखा हूँ ताकि आपको आसान तरीके से समझा सकूँ और आप समझ पाए। जैसे कि सबसे पहले आपको क्या करना है, जहाँ पर भी खरीदने जाते हो तो वहाँ पर सबसे पहले लेवल जगह अगर होता है ना वो देख लीजिए। जैसे कि यहाँ देख लीजिए विंडो लगा है तो मार्बल लग चुका है और ये लेवल जगह है, ठीक है। और अगर लेवल जगह नहीं भी होता है दुकान में फिर भी आप समझ जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर मैं दो सिस्टम से आपको बताने वाला हूँ लेकिन तीन जानकारी देने वाला हूँ। ये देख लीजिए मैं क्या करूँगा, ये लेवल जगह है तो पहले मैं लेवल जगह में रखता हूँ। अगर दुकान में लेवल जगह होता है इस तरीके से रख दीजिए। रखने के बाद आपको जो है ना Buble level का पानी चेक करना है। जैसे कि यहाँ पर देख लीजिए Buble level का जो पानी है वो राइट साइड में है। आप इसे राइट साइड में है इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है, ठीक है। यहाँ पर अगर मैं इसे सेंटर करूँगा पानी को तो Buble level लेफ्ट साइड से थोड़ा सा उठाना पड़ेगा ऊपर की साइड, तो ये लेवल होएगा, ठीक है। लेकिन यहाँ मैं इसे उठाता नहीं हूँ, छोड़ देता हूँ। और ये राइट साइड में पानी है ना, इस चीज़ को नज़र दीजिएगा और जिस जगह में आपका Buble level है उसी जगह में आप इस तरीके से फिर से पलटी करिएगा। किसी भी दुकान में खरीदते हो अगर लेवल जगह होता है इस तरीके से पलटी करिएगा। और यहाँ पर देख लीजिए ये पानी जो है लेफ्ट साइड में आ चुका है। पहले ये पानी राइट साइड में था लेकिन ये जो है अभी लेफ्ट साइड जा चुका है, तो ये जो है आपका Buble level खराब है। ये Buble level का पानी अगर राइट साइड में रहता तो ये Buble level सही रहता। देखिए Buble level को पलटी जो है दोनों साइड से करके देखना चाहिए, लेकिन पानी का लोकेशन जो है वो चेंज नहीं होना चाहिए। अब चलिए पुराना वाला जो Buble level है उसे हम लेते हैं और दिखाते हैं आपको फिर किस तरीके से होगा वो समझेंगे, ठीक है। यहाँ पर देख लीजिए पुराना वाला हम इसके ऊपर रखते हैं और यहाँ पर आप चलिए दिखाते हैं लेवल। लेवल जो है वो बिल्कुल सेंटर में है, दो डोरी का बीच में। अब इसे हम क्या करेंगे, Buble level को पलटी करते हैं, उसके बाद देखते हैं इसका लेवल किधर जा रहा है। तो यहाँ पर जो है हम रख चुके हैं, यहाँ पर देख लीजिए इसका लेवल बिल्कुल सेंटर में है, ना लेफ्ट साइड गया है ना राइट साइड।
तो ये Buble level जो है बिल्कुल सही है। लेकिन और एक चीज़ बताता हूँ, देख लीजिए, ये कार्टून लाया हूँ। ये कार्टून जो है ना यहाँ पर मैं रखता हूँ एक साइड में, ठीक है। अब जो अच्छा वाला Buble level है, मतलब जो ये नया वाला, इसे साइड में रख देता हूँ। ये पुराना वाला सही है तो इसे हम रखते हैं यहाँ पर। अब यहाँ पर देख लीजिए आप, पानी का लेवल जो है वो राइट साइड में आ चुका है, देख लीजिए। मतलब ये जो डोरी है बिल्कुल लेवल राइट साइड में आ चुका है। तो इसे ध्यान दीजिए, इस लेवल को हम क्या करेंगे, पलटी करेंगे उल्टे साइड इस पुट्टे के ऊपर जिस लोकेशन में है उसी तरीके से हम रखेंगे। अब यहाँ पर रखा हूँ, अब देख लीजिए यहाँ पर पलटी करने के बाद भी वही राइट साइड में आपका लेवल आ रहा है, मतलब ये Buble level सही है। आपको ऐसा Buble level खरीदना चाहिए। देखिए लेवल जगह हो या फिर ना हो, आपका प्रोसेसिंग सेम होना चाहिए। मतलब जिस जगह में आप Buble level रखते हो पलटी मार के सेम जगह में उस तरीके से रखना चाहिए। और उसके बाद आपको समझ में आ जाएगा किस तरीके से आपको लेवल चेक करना है। जैसे कि यहाँ पर देख लीजिए लेफ्ट साइड आ चुका है आपका लेवल, तो यहाँ पर मैं फिर से पलटी करूँगा Buble level को और सेम डायरेक्शन में जहाँ पर था उसी जगह में रखूंगा, फिर से वही लेफ्ट साइड में है। मतलब आपका लेवल जगह सही नहीं है लेकिन Buble level सही है। Buble level सही है, इसके वजह से दोनों साइड से पलटी मार रहा हूँ, लेकिन पानी का दिशा जहाँ पर दिखा रहा था उसी जगह में है। और अगर Buble level खराब होता है तो एक लोकेशन से आप रखो जिस लेवल में आपको दिखता है और Buble level को आप पलटी मारेंगे उसका लेवल चेंज हो जाता है। जैसे कि यहाँ पर देख लीजिए फिर से ये लेवल चेंज हो गया, मतलब ये Buble level ख़राब है। ऐसे Buble level को बॉयकॉट करो। और वीडियो अगर आपको थोड़ा बहुत समझा पाया हूँ तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। और आप यूट्यूब में देख रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। और अगर आप फेसबुक में देख रहे हो तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करिए। फिर मिलेगी कोशिश करूँगा आप लोगों के साथ, आप लोगों के पास किसी दूसरे टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद।